आज की तारीख में तकनीक इतनी ज़्यादा विकसित हो चुकी है कि दुनिया में कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट्स होते ही रहते हैं। इन्हीं एक्सपेरिमेंट्स में से एक एक्सपेरिमेंट है ड्रेस में सब्जियां उगाना। ये सुनकर आप सभी के दिमाग में ये ज़रूर आ रहा होगा कि भला ड्रेस में सब्जियां उगाने की क्या ज़रूरत आन पड़ी, और इससे भी बड़ा सवाल कि आखिर एक कपड़े में कैसे सब्जियां उग सकती हैं। दरअसल विज्ञान की अद्भुत कलाकारी अमेरिका में देखने को मिली है, जहां दक्षिणी कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय की प्रोफेसर व डिजाइनर अरुसिआक गेब्रियलन ने एक कपड़े पर ही गार्डन तैयार कर दिया। इस अद्भुत गार्डन को पहना जा सकता है और इसे पहनकर कहीं भी घूमा भी जा सकता है। ये दुनिया का पहला ऐसा गार्डन है जिसे कपड़ों पर बनाया गया है और इस ड्रेस पर आप 22 से भी ज्यादा सब्जियां उगा सकते हैं। डिजाइनर अरुसिआक का कहना है कि ये ड्रेस बनाने के बारे में उन्होंने तब सोचा जब उनसे एक आर्किटेक्ट ने एक सवाल पूछा। ये सवाल था कि जब इस पृथ्वी की मिट्टी में से पानी कम होने लगेगा तो हम फसल कैसे उगाएंगे, कैसे हमें पौष्टिक फल सब्जियां मिलेंगी। जिसके बाद अरुसिआक ने इस डिजाइनर ड्रेस को बनाने का सोचा। इस ड्रेस की सबसे खास बात यह है कि इसमें उगाई जाने वाली सब्जियों को इंसान अपने ही पेशाब से सींच सकता है। इस तकनीक का इस्तेमाल कर आप बिना मिट्टी के ही सब्जियां उगा सकते हैं। अब उस सवाल पर आते हैं कि आखिर कैसे कपड़े में कोई सब्जियां उगा सकता है। दरअसल जिस ड्रेस पर सब्जियां उगाई जा रही हैं वो एक ऐसा कपड़ा है जो नमी रोक सकता है। इस कपड़े की एक परत को बनियान जैसे आकार दिया गया है, जिसमें अब तक 22 से भी ज्यादा सब्जियां उगाई जा चुकी है। इन सब्जियों में गाजर, गोभी, मूंगफली और स्ट्रॉबेरी जैसे कई फल सब्जियां शामिल हैं। जहां आप इस ड्रेस को पहनकर घूम सकते हैं, वहीं दूसरी ओर जब इस ड्रेस पर उगे पौधे सब्जियों व फलों से लदालद हो जाते हैं तो उस वक्त ये ड्रेस काफ़ी भारी हो जाती है, जिसके कारण इसे पहनना मुश्किल हो जाता है। वहीं इस ड्रेस में उगाए जाने वाले पौधों की सिंचाई करने के तरीके को लेकर कई लोग इसकी निंदा भी कर सकते हैं।